ये क्वेश्चन कह रहा है कि यार एक आर्टिकल जो है उसकी कीमत, मार्क प्राइस जो है वो नौ हज़ार रुपये है। अच्छा, मार्क प्राइस वही होता है जो मैक्सिमम रिटेल प्राइस होता है, जो हम लोग दुकानों पे अमूमन जो कुछ सामान खरीदने जाते हैं तो जो एमआरपी लिखा होता है वही मार्क प्राइस होता है। ऐसा कभी-कभी होता है कि शॉपकीपर उस सस्ते में दे देता है या उससे ऊपर तो कभी नहीं बेचेगा, हो सकता है उससे कुछ दस परसेंट पाँच परसेंट नीचे करके बेच दे, ऐसा होता है, ठीक है। तो मार्क प्राइस मैक्सिमम प्राइस है जिसपे वो बिक सकता है, इसके ऊपर नहीं बिक सकता। अमूमन इससे सस्ते में ही सामान खरीदा जाता है, देखिए मैं तो भाई मार्क प्राइस है एक आर्टिकल का नौ हज़ार रुपये, जीएसटी कितना है एटीन परसेंट, ठीक है भाई, जीएसटी कितना है एटीन परसेंट। अब एक शॉपकीपर ने उसको खरीदा एट अ रिड्यूस्ड प्राइस, ठीक है, मैंने जैसे कि बताया कि रिड्यूस प्राइस पे उसने खरीदा और उसने सेल कर दिया उसको उसके मार्क प्राइस पे, ठीक है। मतलब उसने मान लो फॉर एग्जाम्पल उसने मान लो आठ हज़ार का खरीदा और उसको नौ हज़ार का बेच दिया। अभी हमको पता नहीं कि उसने कितने पे खरीदा है, मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ठीक है। और ये बता रहे हैं कि if he pays one sixty two as C G S T, उसने सी जी एस टी पे किया, ठीक है। अब देखो सी जी एस टी का कॉन्सेप्ट का मतलब क्या है कि ये इंट्रा स्टेट ट्रांजैक्शन है, सी जी एस टी तो एस जी एस टी भी होगा, ठीक है। उसने C G S T one sixty two rupees पे किया to government, find the amount inclusive of GST paid by him. अब वो प्राइस निकालना है जितने में उसने खरीदा था आर्टिकल को, ठीक है। पहले जरा सी जी एस टी के बारे में बात कर लेते हैं। अब जरा सोचो सी जी एस टी अगर वन सिक्सटी टू है तो एस जी एस टी भी होगा बच्चों, वो भी वन सिक्सटी टू रुपीज ही होगा, बराबर बराबर परसेंटेज बचता है। तो टोटल जीएसटी कितना हो जाएगा बेटा, वो हो जाएगा इन दोनों को ऐड करने पे थ्री ट्वेंटी फोर रुपीज, ठीक है। तो इस बंदे ने जो टैक्स दिया है गवर्नमेंट को वो थ्री ट्वेंटी फोर है। टैक्स का कॉन्सेप्ट वही रहेगा, output tax minus input tax, ठीक है। आउटपुट टैक्स और इनपुट टैक्स जरा निकाल लेते हैं भाई। मान लेते हैं शॉपकीपर ने जो सामान खरीदा वो एक्स में खरीदा, रुपीज एक्स में खरीदा, हमने मान लिया, ठीक है। और ये एक्स पे उसको अठारह परसेंट जीएसटी देना पड़ेगा, है भाई, जो कि उसका इनपुट टैक्स हो जाएगा। खरीदते वक्त हम इनपुट टैक्स देते हैं, तो जो इसका इनपुट टैक्स हो जाएगा वो हो जाएगा एटीन परसेंट ऑफ एक्स। इसमें कोई प्रॉब्लम है भाई? आगे बढ़ते हैं। फिर उसका सेलिंग प्राइस, उसने कस्टमर को कितने में बेचा, उसने कस्टमर को वो कह रहे हैं कि नौ हजार रुपए में बेच दिया, ठीक है, एट इट्स एमपी, एमपी पे दे रखा है, एमपी पे बेचा तो मैंने नौ हजार रुपए में बेचा, तो सेलिंग प्राइस कितना हो गया इसका, रुपीज नाइन थाउजेंड, ठीक है। आउटपुट टैक्स सेलिंग प्राइस पे होता है, आउटपुट टैक्स बच्चों कितना हो जाएगा इसका, आउटपुट टैक्स एटीन परसेंट ऑफ नाइन थाउजेंड हो जाएगा, ठीक है। अब देखो मैं यहां पे आउटपुट टैक्स और इनपुट टैक्स को माइनस कर दूंगा तो मेरे पास इसका टोटल टैक्स आ जाना चाहिए जो उसने गवर्नमेंट को दिया, जो भी हम जब तक हम लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं, जो भी वो टैक्स देता है, चाहे शॉपकीपर हो, चाहे बी हो, चाहे कोई भी डीलर हो, जो भी जो भी ये जो टैक्स दे रहा होता है वो हमेशा output tax minus input tax ही होता है, और वो किसके बराबर है, इसके बराबर है, एस जी एस टी और सी जी एस टी मिलाने के। लिख लेते हैं जरा उसको क्वेश्चन के फॉर्म में। तो भाई इक्वेशन अगर हम फॉर्म करें तो भाई अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, ठीक है, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन भाई ये जो हमारा टीजीएसटी है या टोटल GST जो है हमारा, वो कितना हो जाएगा, output tax minus input tax. ठीक है भाई, क्योंकि हमें एंड में चाहिए क्या, एक्स की वैल्यू। अभी उसमें GST भी ऐड करना होगा आंसर में, क्योंकि दे रखा अमाउंट पेड, क्वेश्चन में दे रखा amount paid by him inclusive of GST, तो पहले एक्स निकालेंगे फिर उसमें GST भी ऐड करेंगे। तो भाई <clears throat> टीजीएसटी हमें दे रखा है 324, आउटपुट टैक्स हमारा कितना है 18% ऑफ 9000 माइनस 18% ऑफ एक्स। इसको तुम चाहो तो नॉर्मली भी कैलकुलेट कर सकते हो, जैसे करा जाता है इसको, 18% इधर निकाल लो, 18 अपॉन हंड्रेड इंटू एक्स कर लो, फिर सॉल्व कर लो। लेकिन इसका ज़्यादा आसान तरीका ये है जो मैं कराने जा रहा हूँ। 324 is equal to 18% of 9000 minus x. भाई देखो 18 अपॉन हंड्रेड, 18 अपॉन हंड्रेड दोनों में कॉमन है, वो हमने बाहर निकाल लिया और 9000 माइनस एक्स बाहर लिख लिया। तो इसको अगर हम सॉल्व करना चाहेंगे तो 18% की जगह हम ये भी लिख सकते हैं 18 अपॉन हंड्रेड इंटू दिस वन। अब इसको इधर से सॉल्व कर लें भाई, तो ये वैल्यू हो जाएगी thirty two four into hundred upon eighteen is equal to nine thousand minus x. इसको कैलकुलेट करोगे ये अठारह अठारह सौ आ जाएगा, एक्स इधर बुला लो, अठारह सौ उधर भेज दो, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी 7200 कैलकुलेट करने पे। तो हमारे पास कॉस्ट प्राइस आ गया, ये अभी एक्सक्लूसिव है GST के। अब इसके अंदर जरा हम GST भी जोड़ दें, 18% जरा हम इसके अंदर GST भी जोड़ेंगे, ठीक है, तब जाके हमारा आंसर फाइनल कंप्लीट होगा। तो total amount paid is equal to cost price plus GST. ठीक है भाई, कॉस्ट प्राइस कितना है 7200, GST कितना हो जाएगा 18% ऑफ 7200। ठीक है भाई, तो भाई हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा 8496। ठीक है भाई, तो भाई अगला क्वेश्चन कह रहा है, एक मैन्युफैक्चरर है दिल्ली में, ठीक है, दिल्ली का एक मैन्युफैक्चरर है, उसकी मशीन है, उसका मार्क प्राइस है साठ हजार रुपये, ठीक है, और वो एक होलसेलर को बेच देता है, कहाँ, पटना में, दिल्ली से पटना, ठीक है भाई। और उसके बाद क्या है, वो पटना वाला जो है वो डिस्काउंट पे 20% के जो है वो खरीद लेता है, ठीक है ना भाई, 20% डिस्काउंट पे उसको बेच दिया। And wholesaler sells it to a dealer, और ये जो पटना वाला है ये आगरा वाले को बेच देता है कितने, 10% डिस्काउंट ऑन एमपी, ठीक है, मार्क प्राइस पे 10% डिस्काउंट पे वो बेच देता है। तो जरा लिखते हैं भाई मैन्युफैक्चरर का, पहले तो जरा मार्क प्राइस ऊपर लिख लेते हैं भाई, मार्क प्राइस जो सारा का सारा काम इसमें मार्क प्राइस पे हो रहा है। मार्क प्राइस कितना है भाई, साठ हजार रुपये है, ठीक है। मैन्युफैक्चरर ने होलसेलर को बेचा, ठीक है, और जो भी काम निकालना, जो क्वेश्चन पूछा गया find tax paid by wholesaler, फिर से घूम फिर के बात यहीं पे आ गई है, होलसेलर के बारे में ही निकालना है।
तो फिर से वही हो जाएगा output tax minus input tax, ठीक है। अब जरा इसका आउटपुट और इनपुट टैक्स निकाल लें। मैन्युफैक्चरर ने जितने में इसको बेचा उतने में ही इसने खरीदा, ठीक है। तो होलसेलर का जो कॉस्ट प्राइस है वो कितना हो जाएगा भाई, सिक्सटी जो है उसका सिक्सटी थाउजेंड उसका मार्क प्राइस है, उसने बीस परसेंट डिस्काउंट पे खरीदा है, ठीक है। जरा कैलकुलेट कर लेते हैं यार, साठ हजार रुपये का twenty percent, twenty percent of sixty thousand जो है वो हमारा डिस्काउंट है, ठीक है। कितना हो जाएगा भाई, twenty upon hundred, twenty upon hundred into sixty thousand, कितनी वैल्यू हो जाएगी भाई, बारह हजार रुपये, ठीक है। तो माने इसका कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा, मार्क प्राइस माइनस डिस्काउंट, कितनी वैल्यू हो जाएगी, साठ हजार माइनस बारह हजार, वो कितनी वैल्यू हो जाएगी, फोर्टी एट थाउजेंड। तो इसका कॉस्ट प्राइस कितना हो गया, फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज, ठीक है। इसने इसको, अ, फोर्टी एट थाउजेंड में बेचा, प्लस इसने कुछ टैक्स दिया होगा भाई, वो टैक्स भी कैलकुलेट कर लेते हैं। अब ये जो है, ये जो अपने पास जो ट्रांजैक्शन हो रहा है, अपना टैक्स जरा देख ले, इसका टैक्स कितना हो जाएगा। इसका जो टैक्स है या GST जो है इसका, इसका जो GST है वो कितना हो जाएगा, कितना हो रहा है भाई, twenty eight percent of forty eight thousand, ये हो जाएगा GST. अभी देखो मैं इसको सॉल्व नहीं करने वाला हूँ, क्यों तुम्हें बाद में समझ में आएगा। अब जैसे हमने इसका क्या निकाल लिया, इनपुट टैक्स निकाल लिया, ये क्या है, कॉस्ट प्राइस पे हमने इसका इनपुट टैक्स निकाल लिया, ठीक है, ये इसका इनपुट टैक्स है। आउटपुट टैक्स निकाल लिया सेलिंग प्राइस पे जब होलसेलर ने डीलर को बेचा, वो भी देख लेते हैं। सेलिंग प्राइस भाई कितना है, देखो भाई उसने इसको टेन परसेंट डिस्काउंट और एमपी बेच दिया, एमपी साठ हजार है, टेन परसेंट डिस्काउंट निकाल लेते हैं जरा। दूसरे केस में डिस्काउंट टेन परसेंट है ऑफ सिक्सटी थाउजेंड, तो ये कितना हो जाएगा भाई, छः हजार रुपये। तो इस केस में कितना हो जाएगा, मार्क प्राइस माइनस, यहाँ पे भाई लिख लेते हैं ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट, यहाँ पे लिख लेते हैं टेन परसेंट डिस्काउंट, ऐसे लिख लेते तो ज़्यादा समझ में आएगा। तो भाई ये हो गया साठ हज़ार रुपया माइनस ये हो गया छः हज़ार रुपया, और हमारे पास वैल्यू कितनी आ गई, चौवन हज़ार रुपया, फिफ्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ जो है हमें यहाँ पे सेलिंग प्राइस पड़ गया। अब इसका टैक्स भी निकाल लेते हैं, आउटपुट टैक्स। भाई इसका जो GST है या आउटपुट टैक्स जो है वो कितना हो जाएगा, twenty eight percent of fifty four thousand. देखो मैंने कैलकुलेट क्यों नहीं किया, अब मैं बताने वाला हूँ क्यों नहीं कैलकुलेट किया। अब हमें पता है जो टैक्स लाइबिलिटी होती है वो होती है output tax minus input tax, हम डायरेक्टली कैलकुलेट करने वाले हैं। Tax liability of wholesaler is equal to output tax minus input tax. Output tax भाई कितना है, twenty eight percent, twenty eight percent of fifty four thousand minus twenty eight percent of forty eight thousand.
अब देखो कैलकुलेट करने में ये ज़्यादा आसान है। देखो भाई 28 अपॉन हंड्रेड कॉमन ले लिया into fifty four thousand minus forty eight thousand, कितना हो जाएगा 28 अपॉन हंड्रेड इंटू सिक्स थाउजेंड, thousand हम कैलकुलेट कर सकते हैं सीधे सीधे 1680 हमारा आंसर आ जाएगा, हमारा 1680 आंसर आ जाएगा। भैया ये वो सेंट्रल गवर्नमेंट को देने वाला output tax minus input tax, simple है।